प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Golden Pathshala में। दोस्तों आज के इस वीडियो में MAT PAPER यानी reasoning के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण टॉपिक पूछा जाता है जिसका नाम है श्रृंखला परीक्षण। आज हम इस टाइप के प्रश्नों को हल करने का तरीका आप सभी को बताएंगे और साथ में कुछ प्रैक्टिस भी करेंगे। प्यारे बच्चों इस चैप्टर से लेकर हर वर्ष पाँच से दस प्रश्न पूछे गए हैं, किसी वर्ष पाँच तो किसी वर्ष आठ और किसी वर्ष दस प्रश्न भी इस चैप्टर से आए हैं। तो चैप्टर बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। साथ में अगर चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करके अवश्य रखें ताकि हर वीडियो आप तक पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। और सबसे पहले आपको निर्देश पढ़ना है। यहाँ पर प्रश्न संख्या दी गई है, जो भी आपके क्वेश्चन पेपर में प्रश्न संख्या होगी वो यहाँ पर लिखा होगा। प्रश्न संख्या एक से लेकर इक्यानवे तक संख्या के श्रेणी क्रम पर आधारित हैं। प्रत्येक श्रेणी में एक या दो पद लुप्त हैं जिसे प्रश्न चिन्ह से दर्शाया गया है। प्रश्नों के नीचे दिए गए चार विकल्पों में से लुप्त पद ज्ञात कीजिए तथा उस विकल्प संख्या को अपने उत्तर पत्र पर सही प्रश्न संख्या के सामने लिखिए। तो ऐसा आपको निर्देश मिल जाएगा। अब प्रश्न देखते हैं किस प्रकार के होते हैं। तो हम सबसे पहले दो हज़ार नौ में आए हुए प्रश्नों को हल करेंगे, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हल करना परीक्षा के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। तो हम इन प्रश्नों को प्रैक्टिस करेंगे, देखेंगे किस प्रकार के प्रश्न आते हैं और हल करने का तरीका भी सीखेंगे। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न बच्चों श्रृंखला के रूप में दिया गया है। आप लोग थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाइए, हल कीजिए, उसके बाद इसका हल आप देखिएगा। आठ, सत्रह, सोलह, नौ, पंद्रह, चौदह, दस और तेरह, इस प्रकार से श्रृंखला दी गई है। अब क्वेश्चन मार्क दो अंकों पर लगा है तो दो अंक का ऑप्शन इसमें दिए गए हैं, कौन कौन से अंक यहाँ पर भरे जाएंगे। तो देखिए क्या इसमें इस श्रृंखला में किया गया है। तो जैसे आपको एक बड़ी श्रृंखला दिखाई दे और अंकों का कोई क्रम ना हो, कभी छोटा कभी बड़ा आ जाए और ज़्यादा अंकों में अंतर ना हो, तो ऐसे में दो श्रृंखला चलती हैं, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आप अगर गौर करें तो यहाँ पर देखेंगे कि नौ के बाद आठ यहाँ पर पहले शुरुआत में है, आठ के बाद यहाँ पर देखो दो अंकों को छोड़ करके तीसरा अंक जो है नौ दिया गया है। आठ के बाद नौ, नौ के बाद फिर से तीसरा अंक जो है ये दस दिया गया है। तो इसके, इसका मतलब ये है कि दस के बाद फिर अगला तीसरा अंक जो आएगा वो ग्यारह होगा। तो हमको जानकारी हो गई कि लास्ट में आपका ग्यारह आना चाहिए, ठीक। तो ग्यारह आना चाहिए, तो ग्यारह लास्ट में दो ऑप्शन में है, ए और बी में है। इसका मतलब है कि हमको ये क्वेश्चन मार्क का ऑप्शन भी ढूंढना पड़ेगा। तो इसमें देखो सत्रह से सोलह हो गया, फिर इसमें देखो पंद्रह से चौदह हो गया और यहाँ पर अगर थोड़ा सा नज़र डालेंगे तो यहाँ पर सोलह था और सोलह से पंद्रह हो गया, मतलब अंक यहाँ पर एक एक घट रहा है। तो सत्रह के बाद सोलह, सोलह के बाद पंद्रह, पंद्रह के बाद चौदह, चौदह के बाद फिर तेरह आया है, तो तेरह के फिर एक कम कर देंगे तो बारह आएगा। तो इसका मतलब राइट आंसर हो जाएगा बारह और ग्यारह। तो पहले वाले क्वेश्चन मार्क पर बारह और दूसरे वाले पर ग्यारह लिखा जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। इस प्रकार से प्रश्नों को हल करते हैं। कुछ नहीं है, केवल देख करके आपको श्रृंखला का आंसर पता चल जाएगा। आशा है कि ये सवाल आपके समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर दो में श्रृंखला दी गई है दो चार छः दस सोलह छब्बीस बयालीस। तो अगला अंक क्या होगा? तो इसमें देखो, पहले आप वीडियो को रोक लें, क्वेश्चन को हल करें, उसके बाद इसका आंसर देखें। तो आइए देखते हैं कैसे इसको हल करेंगे। इसमें देखो क्या किया गया है, दो और चार को जोड़ करके छः लिखा गया है। दो और चार अगर जोड़ दिया जाए तो अगला अंक छः आएगा। अगर छः और चार को जोड़ दिया जाए तो अगला अंक दस आएगा। अगर छः और दस को जोड़ दें तो अगला अंक सोलह आएगा। सोलह और छब्बीस को जोड़ दें तो आपका सोलह छब्बीस जोड़ देंगे तो बयालीस आ जाएगा। इसी प्रकार से छब्बीस और बयालीस अगर जोड़ देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो छब्बीस और बयालीस जोड़ दें, छः और दो आठ हो जाएगा और चार दो छः अड़सठ आंसर आपका यहाँ पर आ जाएगा। क्या किया गया है समझ में आ गया ना? एक बार और देख लें। पहले दो और चार को जोड़ दिया गया तो आया छः, मतलब तीसरा अंक आ गया। फिर चार और छः के छः को जोड़ा गया तो दस आया। फिर इसी प्रकार से छः और दस को जोड़ा गया तो सोलह आ गया। फिर सोलह और दस को जोड़ा गया तो छब्बीस आ गया। तो इसी प्रकार से मतलब दो अंक को जोड़ करके तीसरा वाला अंक आ रहा है। तो छब्बीस और बयालीस को अगर जोड़ देंगे तो अड़सठ आ जाएगा। डी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। तो ऐसे भी इस प्रकार से भी श्रृंखला आपकी पूछी जाती है। तीन नंबर क्वेश्चन है, ये अब जो है अक्षरों की श्रृंखला है। यहाँ पर देखो ए बी दिया गया है, फिर आपका डी ई एफ दिया गया है, फिर एच आई जे के दिया गया है। इसमें देखो क्या श्रृंखला चल रही है। इसमें देखो ए बी दिया गया है और सी का गैप किया गया, सी नहीं लिखा गया, फिर डी आ गया और डी के बाद फिर तीन अंक आए हैं, डी ई एफ, फिर एफ के बाद एफ के बाद जी आता है और जी को छोड़ दिया गया है, फिर एच आई जे के, यहाँ पर दो अक्षर थे, यहाँ पर तीन अक्षर हैं, यहाँ पर चार अक्षर आ गए। तो अगला जायज़ सी बात है आएगा तो पांच अक्षर आएंगे और के के बाद एक अक्षर छूटेगा, तो के के बाद एक अक्षर छोड़ देंगे तो जे के एल छूटेगा, एल छोड़ देंगे तो एम से स्टार्ट होगा, M N M N O P Q, पांच अक्षर आएंगे तो क्यू तक, एम से लेकर क्यू तक आएगा, अर्थात राइट आंसर इसका आएगा बच्चों सी ऑप्शन, ठीक है। और क्यू के बाद जो है एस आप क्यू आर छूट जाएगा, क्यू के बाद आर छूट जाएगा और एस आ जाएगा, ठीक। एस से फिर से स्टार्ट होगा और छः अंक आएंगे, तो जो कि लिखा गया है। तो ऐसे आप इसको आसानी से कर पाएंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। चार में श्रृंखला दी गई है, अक्षरों की श्रृंखला है, एक्स वाई जेड इस प्रकार से दिया गया है और C B A U V W, तो एफ और क्वेश्चन मार्क डी, इसमें क्या होगा। अब यहाँ पर देखो एक्स वाई जेड और सी बी ए, तो एक्स वाई जेड का जो है उल्टा लिखा है सी बी ए, ठीक, लिखा नहीं लिखा। तो इसी प्रकार से यू वी डब्ल्यू का उल्टा हो जाएगा बच्चों डी ई एफ, यहाँ पर ई होगा, यहाँ पर ई होगा तब ये F E D E F हो जाएगा, तो ई यहाँ पर भरा जाएगा, मतलब बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। तो ऐसे भी इसको समझ सकते हैं, ये ऐसे क्वेश्चन तो बहुत आसान होते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच दिया गया है, ये भी अक्षरों की श्रृंखला है, इसको आप ध्यान से देखें कैसे हल होगा। बी एम ओ दिया गया है, यहाँ पर ई ओ क्यू दिया गया है, यहाँ पर जो है एच क्यू एस दिया गया है। तो अगली श्रृंखला अगले अंक यहाँ पर तीन कौन से होंगे। तो अगर थोड़ा सा इसमें रिलेट करते हैं तो देखो बी के बाद ई आया है, यहाँ पर देखो बी के बाद ई आया है और बी के बाद ई जो है तीसरा अंक होता है, बी सी डी और फिर ई, तो इस यहाँ पर तीन प्लस किया गया है। और ई के बाद एच, यहाँ पर इसको अगर रिलेट कर दें तो ई के बाद एफ जी एच तीसरा अंक ये है, तो अगला जो अंक यहाँ पर आएगा वो तीसरा अंक होगा, ठीक। कौन सा अंक होगा, एच आई जे के, ठीक, आई जे के मतलब तीसरा अंक क्या कौन सा हो जाएगा, के हो जाएगा। यानी पहले ऑप्शन में के है, लेकिन हम इसको और सटीक जानकारी के लिए आगे भी हल करेंगे। देखो एम के बाद है ओ, एम के बाद ओ आता है, एम के दो अक्षरों के बाद दूसरा अक्षर ओ होता है, तो यहाँ पर दो प्लस किया गया, एम के बाद ओ जो आया दो प्लस किया गया, ठीक। यहाँ पर देखो ओ जो है यहाँ पर ख़त्म हो रहा, ओ से श्रृंखला ख़त्म हो गई और यहाँ से ओ से स्टार्ट है, तो ओ यहाँ पर ला के रखा गया, ओ से दो अक्षर ओ पी क्यू, यानी ओ से दो प्लस किया गया, ठीक। इसी के बाद देखो क्यू से ख़त्म तो क्यू से स्टार्ट, और क्यू के बाद दूसरा अक्षर एस आया, क्यू आर, यहाँ पे आर एस टी यानी आर एस, दो अंक यहाँ पर प्लस हुआ और एस आया, तो अगला जो आएगा अंक यहाँ पर तो एस से स्टार्ट होगा, यहाँ पर एस होगा और एस के बाद दूसरा अक्षर आएगा जो यहाँ पर लिखा जाएगा तीसरे वाले क्वेश्चन मार्क पर, तो एस टी यू आएगा। इसका मतलब है कि के एस और यू, ये तीन अक्षर आएंगे, इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। ऐसे जो है श्रृंखला बनाई गई है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छः है, इसको आप देखें और हल करें। सात, बारह, उन्नीस, अट्ठाईस और उनतीस, तो अगला कौन सा जो है अंक होगा, संख्या होगी। तो सात के बाद देखो, सात में अगर हम पाँच जोड़ दें तो बारह हो जाएगा। तो सात में यहाँ पर पाँच जोड़ा गया है तो सात पाँच बारह हो गया। बारह में अगर हम सात जोड़ दें तो बारह सात उन्नीस होता है, और उन्नीस में अगर हम नौ जोड़ दें तो उन्नीस और नौ अट्ठाईस होता है। अट्ठाईस के बाद अगर हम ग्यारह जोड़ दें तो ये उनतालीस होता है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर पाँच से शुरू होकर विषम संख्याएं चल रही हैं। तो अगला जो है ग्यारह जोड़ा गया था, अब इसमें हम तेरह जोड़ेंगे। तेरह जोड़ेंगे तो आपका आंसर आएगा नौ तीन बारह के दो हासिल एक तीन और एक चार एक पाँच, बावन आपका राइट आंसर हो जाएगा। डी ऑप्शन दिया गया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सात दिया गया है, ग्यारह तेईस अड़तालीस निन्यानवे चार सौ नौ। इसमें देखो क्या जो है किया गया है, चार सौ नौ काफ़ी जो है अंतर मिल रहा है। आप करने का प्रयास करें। तो अगर इसको हम हल करने का प्रयास करें तो क्या किया गया भाई, ग्यारह दूना बाईस, बाईस और ग्यारह को दो से गुणा कर दो तो ग्यारह दूना बाईस और तीन तेईस, ग्यारह दूना बाईस और एक तेईस, ग्यारह दूना बाईस और एक तेईस। इसी प्रकार से तेईस दूना छियालीस और दो अड़तालीस, तेईस दूना छियालीस और दो अड़तालीस। यहाँ पर दूना करके ग्यारह को एक जोड़ा गया, यहाँ पर तेईस दूना छियालीस दूना करके दो जोड़ा गया तो अड़तालीस आया। फिर अड़तालीस को दूना करके तीन जोड़ना है तो अड़तालीस दूना छियानवे, छियानवे और तीन निन्यानवे। तो ऐसे ही निन्यानवे को अगर हम दो से गुणा करें, अब आगे आएगा, यहाँ पर हमने तीन जोड़ा था, अब आगे जो है जोड़ना है चार, तो निन्यानवे दूना एक सौ अट्ठानवे, एक सौ अट्ठानवे, एक सौ अट्ठानवे और चार जोड़ेंगे तो आ जाएगा दो सौ दो। दो सौ दो इसमें बी ऑप्शन में दिया गया है, आगे क्लियर कर लेते हैं। तो दो सौ दो का दूना करोगे तो चार सौ चार आएगा, और हम चार जोड़े थे तो इसमें पाँच जुड़ेगा तो इसमें आ जाएगा चार सौ नौ, जो कि अगला अंक दिया गया है। तो इसका मतलब सही है हमारा बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा इसको। तो ऐसे सवालों को हल करेंगे। आठ नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि आठ, बारह, दस, सोलह और बारह, अब इसमें कौन सी श्रृंखला किस प्रकार से चल रही है, तो इसमें दो श्रृंखलाएं चल रही हैं। देखो अंक ज़्यादा नहीं दिए गए हैं, लेकिन फिर भी कोई संख्या कहीं से भी रिलेशन इसका नहीं मिल रहा है। तो दो अंक मिल रहे हैं। देखो आठ के बाद दस आया है, दो बढ़ा, दस के बाद जो है यहाँ पे बारह आ गया है, ठीक, यानी दो दो का प्लस हो रहा है। और अगर इसमें बारह में देखो तो बारह के बाद यहाँ पे सोलह हो रहा है, चार प्लस हो रहा है, और तो बारह चार सोलह, और सोलह के बाद जो अगला अंक आएगा तो चार और जोड़ देंगे तो सोलह चार बीस हो जाएगा। ऑप्शन में दिया गया है तो बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, ठीक, यानी बी सही हो जाएगा। इसके बाद 2010 में आए हुए प्रश्नों को अगर हल करें तो इसमें नौ नंबर क्वेश्चन बच्चों दिया गया है, सोलह, चौंसठ, पच्चीस, एक सौ पच्चीस, छत्तीस, दो सौ सोलह और उनचास। अब इसमें अगर देखें तो सारे जो इसमें दिए गए हैं, ये संख्या पूर्णवर्ग है, ये पूर्ण घन संख्या दी गई, पूर्णवर्ग भी है, पच्चीस पूर्णवर्ग संख्या है और ये पूर्ण घन संख्या है। तो इसका मतलब या तो घन या तो वर्ग किया गया है। तो यहाँ देखो चार का ये वर्ग दिया गया है और ये चार का घन दिया गया है, ठीक। इसी प्रकार से पाँच का वर्ग है पच्चीस और पाँच का घन है एक सौ पच्चीस। छत्तीस जो है वो छः का वर्ग है और दो सौ सोलह है छः का घन। तो इसी प्रकार से अगला सात का जो है वर्ग दिया गया है उनचास, तो अगला सात का घन हो गया सात सौ, सॉरी, सात सता उनचास सत्ते तीन सौ तैंतालीस। तो सात का घन यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह पर आएगा, इसका मतलब राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन तीन सौ तैंतालीस। क्वेश्चन नंबर दस आप लोग हल कीजिए, दस, अट्ठारह, अट्ठाईस, चालीस और सात। तो दस के बाद अट्ठारह आ गया, तो दस के बाद अट्ठारह आया है, इसका मतलब आठ जुड़ा है, तो यहाँ पर आठ प्लस हुआ है। चलो देख लेते हैं अट्ठारह के बाद कितना जोड़ दें कि अट्ठाईस हो जाए। तो अट्ठारह के बाद अगर अट्ठारह में दस जोड़ दें तो अट्ठाईस हो जाएगा। चलो दस जोड़ देते हैं भाई, अट्ठाईस हो गया। अट्ठाईस में कितना जोड़ दें कि चालीस हो जाए, तो बारह जोड़ दिए हुए चालीस हो जाएगा। इसका मतलब है कि आठ जुड़ा है, फिर दस जुड़ा है, फिर बारह जुड़ा है, तो अगले में जुड़ेगा चौदह, ठीक। अगले में चौदह जुड़ेगा तो चालीस में चौदह जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा आपका चालीस चौदह चौवन। चौवन तो ऑप्शन में दिया गया है, लेकिन आगे चेक कर लेते हैं। तो अगला जो जुड़ेगा सोलह जुड़ेगा, और चौवन में सोलह जोड़ेंगे तो चार और छः दस, दस का जीरो और पाँच दो सात, सत्तर आ जाएगा, जो कि अगला अंक दिया गया है। तो इसका मतलब राइट आंसर आपका डी ऑप्शन हो जाएगा, चौवन जो है सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, एक सौ पच्चीस, दो सौ सोलह, तीन सौ तैंतालीस, पाँच सौ बारह। तो अब इसको आप अगर गौर से देखें तो आसानी से इसको पकड़ पाएंगे। एक सौ पच्चीस जो है ये बच्चों पाँच का क्या दिया गया है, पाँच का घन दिया गया है, दो सौ सोलह छः का घन दिया गया है, छः छाक छत्तीस छक्का दो सौ सोलह, तीन सौ तैंतालीस सात का घन दिया गया है और ये आपका आठ का घन दिया गया है। तो अगला नौ का घन होगा और नौ का घन होता है नौ नौ इक्यासी नौ सात सौ उनतीस, बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह, इसमें आप कैसे हल करेंगे देखिएगा। ए आया है, डी आया है, आई आया है, पी आया है। तो ए जो है वो पहला अंक होता है, डी चार अंक होता है, चौथा अंक होता है, आई जो है ये सोलहवां अंक होता है, सॉरी नवा अंक होता है, आई जो है नौ नंबर का अंक होता है और पी जो होता है ये आपका सोलह नंबर का अंक होता है। तो अब यहाँ पर देखो अंकों में कुछ रिलेशन हो रहा है, एक बार देख लें फिर से। ए जो है पहला अंक, चार, डी चौथा अंक, आई नवा अंक और पी आपका सोलहवां अंक। अब इसमें देखो ये पूर्णवर्ग संख्या, चार पूर्णवर्ग संख्या, नौ पूर्णवर्ग संख्या, सोलह पूर्णवर्ग संख्या, तो अगला भी पूर्णवर्ग संख्या ही आएगी और इसके आगे की पूर्णवर्ग संख्या पच्चीस होती है, तो इसका मतलब पच्चीसवां अंक आएगा और पच्चीसवां अंक होता है वाई, तो पहला ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह अगर हल करें तो बच्चों इसमें दिया गया है Y J X K W L V M. अब इसमें अगर गौर से देखिए तो कुछ में माइनस हो रहा है, कुछ में प्लस हो रहा है, यानी अगर हम वाई को देखें तो वाई के बाद एक्स हो रहा है, यानी ये यहाँ पर क्रम घट रहा है। ये वाई जो है आपका पच्चीसवां अक्षर है, ये वाला चौबीसवां अक्षर है। फिर डब्लू आपका देखो आपका तेईसवां अक्षर आ गया, फिर वी आपका देखो तो बाईसवां अक्षर आ गया, और ऊपर की जे के एल एम ठीक ऐसे आ रहा है, तो एक एक प्लस हो रहा है, यहाँ पर एक माइनस हो रहा है और यहाँ पर जो है ऊपर एक प्लस हो रहा, ठीक, और कुछ नहीं है, हल कर लीजिए। तो वी माइनस हुआ एक, तो वी से पहले एक अक्षर कौन आता है, यू आता है, तो यू हो जाएगा। एम के बाद कौन सा अच्छा है, तो एम के बाद एन आता है, तो यहाँ पर हो जाएगा यू और एन, यानी सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। तो बच्चों हमने 2011 तक के प्रश्न जो है 2009 और 2010 को हल करा दिया है। इसके बाद 2012 के प्रश्नों को हल कराएंगे। तो आप सभी लोग जो है होमवर्क के रूप में आप कुछ प्रश्नों के स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर सोलह, इन प्रश्नों के आंसर आप लोग जो है करके हल करके कमेंट सेक्शन में आंसर लिख सकते हैं। इसके अलावा अगले वीडियो में इनके इन क्वेश्चनों के हल आपको मिल जाएंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।